हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आप सभी कई बाफिर से मेरे चैनल हलचल इन बॉलिवूड पर स्वागत है कपिल शर्मा एक पॉपुलर कॉमेडियन है और बहुत स्ट्रगल करके वो आ गया है पर शराब एक ऐसी लथ होती है जो इनसान को उनके असली वेक्टित से भटका देती है कपिल के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है लोग सोचते हैं कि कपिल एक कॉमेडियन है तो उनके असली लाइफ भी काफी हलकी फुल की होगी पर ऐसा नहीं है उनने शराब के नशे में कई ऐसी गलतिया की है जिससे जानकर आप हैरान हो जाएंगे उनमेंसे कुछ के बारे में आपने सुना होगा पर मैं उसे डिटेल में बताऊंगी तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा कपिल का सपना है कि वो अपने स्वर्गे पिता को दुनिया की सबसे महंगी शराब खरीद कर डेडिकेट करे इससे समझ आता है कि शराब उनकी जिंदगी में नाकेबल स्टेटस सिंबल है बलकि खुशी जताने का तरीका भी लेकिन कोई भी चीज सीमा में या हद में अच्छी लगती है और शराब भी ऐसी चीज है जो सीमा से पार हो जाए तो पूरा का पूरा इंसान ही बदल जाता है कुछ लोगों को पीना तो आता है पर फिर खुद पर काबू करना नहीं आता और कपिल शर्मा कई बार इस बात का एक्जामपल बन चुके हैं कपिल शर्मा ने सबसे बड़ी गलती शराब के नशे में एक इंटरनेशनल मराथी फिल्म फेस्टिबल में की थी साल 2015 में आयोजित इस फिल्म फेस्टिबल में कपिल शर्मा की टीम का भी कुछ एक्ट था यहां कपिल ने कई दफा ड्रिंक पिली और फिर वो शराब के नशे में कुछ मराथी एक्ट्रेसेस के साथ जबरदस्ती डांस करने लगे कहा जाता है कि मराथी एक्ट्रेस दिपाली सायत, सिंगर मोनाली ठाकूर और एक्ट्रेस तनीशा मुखरजी के साथ ना केवल उन्होंने बद्तमेजी की बलकि उन्हें ना जानने के बावजुद उनके करीब जाने की बार बार कोशिश की actresses की शिकायतों पर बाद में कपिल के act को cancel कर दिया गया था कपिल ने इस मसले पर कभी media से बात नहीं की लेकिन इस घटना के just बाद उनका एक tweet आया था उन्होंने PM को tweet किया था उन्होंने PM नरेंद्र मोदी को tweet करते हुए लिखा था कि मैं पिछले 5 साल से 15 करो रुपया income tax भर रहा हूं लेकिन अभी भी मुझे अपना office बनाने के लिए BMC को 5 लाग रुपय का घुस देना पर रहा है उन्होंने दूसर ट्वीट करते हुए लिखा कि यह हैं आपके अच्छे दिन कपिल के इस tweet पर काफी हंगामा बचा था और लोगों ने कपिल को PM को इस तरह से casual tweet लिखकर tag करने पर काफी ट्रोल भी किया था बाद में कपिल ने अपने शो में माना कि उन्होंने यह tweet रात में काफी पी लेने के बाद गुसे में किया था कपिल ने तीसरी बार शराब के नशे में ऐसी हरकत एक रिपोर्टर के साथ की उन्होंने एक बार काफी ट्रिंक करने के बाद spotboy.com के एडिटर विकी लालवानी को कॉल किया था और उन्हें उनकी मा और बहन लगा कर बहुत गाली दी थी उन्होंने इतना abusive language बोला था कि उसके बाद कपिल की छवी काफी लोगों के दिमाग में ब मानते हैं कि उनकी भाशा गलत थी वो उससे में काफी डिप्रेस थे और उन्होंने बहुत पीना शुरू कर दिया था जब लोग अपने सेंस में नहीं होते हैं तो ऐसा काम करते हैं उन्होंने इस शक्स को फोन करके भला बुडा कहा क्योंकि उस बंदे ने छे मैने में उन पर एक सो साथ आर्टिकल्स लिख डाले थे और किसी भी आर्टिकल में कोई सच्चाई नहीं थी उन्होंने कभी भी किसी सेलिब्रिटी को अपने शो पर वेट नहीं करवाया है वो आगे कहते हैं कि जब मैं गुसा होता हूं तब गाली देता हूं भविश्य में भविश्य वो इतना प्रेशर हैंडल नहीं कर पा रहे थे पर शो हुआ लेकिन शो के बाद उनकी टीम के मेंबर चंदन होटल छोड़कर चले गए थे और वो कपिल से मिले नहीं उन सब की मुलाकात फ्लाइट पर हुई कपिल और इस बात से बहुत गुसा थे फ्लाइट में जब खान घटना के बाद शो छोड़ दिया कपिल ने बहुत माफी मांगी लेकिन चंदन तो वापस आ गये पर बाकी दोनों वापस नहीं आये कपिल मानते हैं कि उन्हें इस घटना ने काफी परिशान किया क्योंकि वो इस तरह के इंसान नहीं है वो इतना डिप्रेस हो गए थे कि वो बहुत ज़्यादा शराब पीने लगे वो काम के प्रेशर से भी बहुत परिशान थे और इस तरह उनकी तबियत बिगड़ने लगी इसका अशर शो पर भी पढ़ने लगा जब शारुख खान अजय देवगन अनील कपूर जैसे सेलिबिटी आये तो वो शो करने की हालत सेट में नहीं थे लेकिन वो सेट पर चुपचा बैट जाते थे ताकि स्टार्स को बुड़ा ना लगे ऐसा कभी नहीं हुआ कि वो इगो या एरोगेंस में सेट पर नहीं आये हो या किसी को मना कर दिया हो उनकी बुरी हालत देख कर सभी स्टार्स ने खूद ही शो कैंसल क कर दिया था और उन्हें आराम करने की सला दी शो से स्टार्स के लॉट जाने पर कपिल के बारे में उस वक्त बहुत कुछ लिखा गया था पर वो शांत रहे लेकिन एक वक्त के बाद उनका गुस्सा कुछ मीडिया हाउसेस पर फूट पड़ा जब कपिल इस बुरे दोर से ग पिश्किल के घरी में उनकी पतनी गिन्नी चत्रत जो कि उस वक्त उनकी गल्फरेंट थी उन्होंने बहुत साथ दिया अब कपिल शर्मा दो बच्चों के पिता बन गये हैं और एक हल्दी लाइफ जीने की कोशिश कर रहे हैं उमीद है कि भविश्य में कभी भी ऐसी गल्त की फिर नहीं दोराएंगे आज की लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज से लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वैक्सीन जरू लगवाएं थैंक यू सो मच